हे गाइस, आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त Neeraj लेकर के पर्यावरण के महत्वपूर्ण टॉपिक को, जिसमें साथियों आज हम जानेंगे उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक क्या होते हैं। साथियों ये टॉपिक आपके टेट, CTET और जितनी भी शिक्षक भर्ती हैं सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो साथियों मोस्ट वेलकम है आप सभी भावी शिक्षकों और मेरे प्यारे भाइयों बहनों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Shree Guru academy पर, जहां हम करते हैं आपके सभी टीचिंग एग्जाम्स की फ्री तैयारी कराने के बाद। तो साथियों चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले साथियों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो के लिए लाइक करें, शेयर करें और साथियों चैनल की सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी दबा दें। तो साथियों जैसा कि आपको पता होगा कि इस चैनल पर आपके प्यारे मनु सर ही वीडियो अपलोड करते थे, वीडियो आपके लिए पढ़ाते थे। लेकिन साथियों क्या है कि लॉकडाउन की वजह से आपके जो हैं सभी ऑफलाइन कोचिंग बंद हो गई हैं, जितने भी ऑफलाइन स्टूडेंट हैं सभी बंद हो चुके हैं। तो साथियों आपकी सहायता के लिए, क्योंकि आपकी सहायता कम ना पड़ जाए इसलिए मनु सर ने मुझे भी साथियों क्या है कि अपॉर्चुनिटी दी है। तो साथियों उम्मीद करते हैं कि आप जो है जैसे मनु सर को पसंद करते हैं वैसे मुझे ही पसंद करेंगे। तो साथियों चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है। सबसे पहले देखते हैं साथियों उत्पादक। उत्पादक क्या होते हैं? तो साथियों जो भोजन अपना स्वयं बनाते हैं और हमारे लिए भोजन के रूप में उपलब्ध रहते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं? उत्पादक होते हैं। जैसे कि घास, पेड़ पौधे, है ना, जो भी साथियों अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इसमें साथियों क्या है कि पौधे और जो घास वगैरह होती है, पेड़ वगैरह हमारे यही आते हैं, ठीक है, यही ऐसे हैं जो पौधे क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड से अपना भोजन बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा और हमारे लिए ऑक्सीजन और भोजन के रूप में उपलब्ध रहते हैं। तो साथियों आपको समझ में आ गया हो कि उत्पादक क्या हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड्स कि उपभोक्ता क्या हैं। तो साथियों उपभोक्ता वो होते हैं जो उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं। उपभोक्ता मतलब जो उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं वो क्या होते हैं? उपभोक्ता होते हैं। जैसे कि बकरी, भेड़, गाय, मानव, शेर इत्यादि। यानी कि ये किन के लिए खाकर जीवित रहते हैं? तो उत्पादकों को, ठीक है साथियों, कौन? उपभोक्ता। अब साथियों क्या है कि जो उपभोक्ता होते हैं हमारे ये ती, तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता, जिनके लिए साथियों हम आगे जानेंगे और आपके लिए बहुत ही अच्छी तरीके से मैं समझाने वाला हूँ। तो साथियों क्या है कि आप यहाँ पर पेन और पेपर के लिए लेकर के बैठेंगे और जो भी मैंने इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए हैं उन्हें आप नोट कर लेंगे, क्योंकि साथियों क्या है कि जो अपने हाथ से बनाए हुए नोट्स होते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। बाकी साथियों क्या है कि आपके लिए ये संपूर्ण मैटर हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा, जिसके लिए आप वहाँ से डाउनलोड कर लें, जिसकी लिंक क्या है साथियों डिस्क्रिप्शन में आपके लिए मिल जाएगी, जहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो साथियों देखते हैं अब आगे क्या है कि आप घटक के लिए देख लेते हैं। तो साथियों क्या है कि उपभोक्ता जो मर जाते हैं बाद में, तो वो जो है साथियों छोटी छोटी मिट्टी के आदि रूप में बदल जाते हैं, ठीक है। तो उनके लिए बदलने का कौन कौन काम करता है? तो छोटे कीड़े जैसे कि बैक्टीरिया होता है, प्रोटोजोआ होता है ना। आपने देखा होगा कि कोई भी पेड़ है वो साथियों टूटने के बाद क्या है कि नीचे गिर गया मिट्टी में, और मिट्टी में से फिर क्या है कि मिट्टी की तरह ही बन जाता है। तो साथियों उसके लिए मिट्टी की तरह बनाने का काम कौन करते हैं? तो हमारे ये अपघटक ही करते हैं। साथियों मैं आपको एक अच्छी बात यहाँ पर ये बता दूँ कि यदि हमारी पृथ्वी पर अपघटक ना हो, यदि हमारी पृथ्वी पर अपघटक ना हो तो साथियों इतना ज़्यादा प्रदूषण हो जाएगा कि जिसके लिए हम सोच भी नहीं सकते। तो साथियों अपघटक क्या है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब साथियों क्या है मैं आपके लिए समझा देता हूँ कि हमारे जो प्राथमिक उपभोक्ता हैं, द्वितीयक उपभोक्ता हैं, वो किस तरीके से हैं, ठीक है। तो आप इसके लिए साथियों एक श्रृंखला की समझिए। तो समझते हैं साथियों, पहले खाद्य श्रृंखला के लिए समझ लेते हैं कि क्या है खाद्य श्रृंखला। तो साथियों क्या है कि जैसे कि सबसे पहले कि घास है, ठीक है। घास क्या है साथियों, घास है आपकी क्या कि उत्पादक, ठीक है, घास। और घास किसने खाई साथियों, तो घास खाई आपके टिड्डे ने, ठीक है। और टिड्डा साथियों किसने खाया, तो टिड्डा खा लिया साथियों चूहे ने, ठीक है। टिड्डा खा लिया चूहे ने। और चूहा किसने खा लिया, तो चूहा खा लिया सांप ने, ठीक है। चूहा सांप ने खाया। और सांप किसने खाया, तो सांप खाया साथियों बाज ने। अब साथियों ये क्या बन गई, ये बन गई आपकी एक जो है क्या, तो खाद्य श्रृंखला बन गई, ठीक है। इसी के लिए हम क्या कहते हैं, खाद्य श्रृंखला कहते हैं, ठीक है। इसमें ये क्या है, घास, तो ये है हमारी उत्पादक, ठीक है। अब उत्पादक के लिए किसने खाया, तो उपभोक्ता ने, जो क्या है टिड्डा, ठीक है। टिड्डा ने खा ली घास, तो घास क्या हो गया, मतलब टिड्डा क्या हो गया, उपभोक्ता। लेकिन साथियों क्या है कि टिड्डे ने ही सबसे पहले घास के लिए खाया है, और टिड्डे को किसने खाया है, तो चूहे ने, और चूहे को जो है सांप ने खाया। यानी श्रृंखला जो कहाँ शुरू हुई, तो सबसे पहले टिड्डे ने घास को खाया, यहाँ से जो श्रृंखला शुरू हुई, यानी शुरुआत कहाँ से हुई, तो टिड्डे से। तो साथियों ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। प्राथमिक उपभोक्ता ये जो है आपका हो जाएगा। अब साथियों क्या है कि ये जो चूहा है, चूहा ने क्या खाया, तो टिड्डे को खाया। अब चूहे ने खाया साथियों किसके लिए, तो प्राथमिक उपभोक्ता के लिए, है ना, प्राथमिक उपभोक्ता के लिए, ठीक है। और अगर यहाँ से देखें हम तो घास और टिड्डा यानी दो नंबर हो गए, है ना, तो ये प्राथमिक उपभोक्ता हो गया, तो चूहा क्या हो गया फिर, ये हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है। ये आपका हो जाएगा द्वितीयक उपभोक्ता। साथियों आप क्या है इसके लिए नोट कर लें, बाकी इस ये रफली मैं आपके लिए समझा दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये चूहा क्या हो गया, द्वितीयक उपभोक्ता, और चूहा किसने खाया, सांप ने। चूहा किसने खाया, सांप ने। तो सांप क्या हो गया साथियों, ये हो जाएगा आपका तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है, तृतीयक उपभोक्ता, ये हो जाएगा तृतीयक उपभोक्ता। और ये बाज, बाज ने क्या खा लिया, तो बाज ने खा लिया साथियों सांप, तो सांप हो जाएगा आपका क्या, तो तृतीयक उपभोक्ता। आप साथियों क्या है इसी में शाकाहारी और मांसाहारी के लिए भी आप समझ लीजिएगा। तो कैसे समझेंगे शाकाहारी और मांसाहारी को, तो आप टिड्डे के लिए देखिए साथियों, टिड्डा क्या है, टिड्डे ने घास के लिए खाया है, और घास क्या है साथियों, साग, साग। अब जो साग के लिए खाएगा यानी जो मांस के लिए नहीं खाएगा वो साथियों क्या हो जाएगा, शाकाहारी। अब फ्रेंड्स क्या है कि यहाँ पर जो प्राथमिक उपभोक्ता जितने भी हैं, जितने भी प्राथमिक उपभोक्ता हैं वो सभी के सभी क्या होते हैं, तो वो सभी के सभी शाकाहारी होते हैं, ठीक है। जो प्राथमिक उपभोक्ता हैं वे सब के सब शाकाहारी हैं। अब जो द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता बचे, जैसे कि चूहा और सांप, यानी चूहा ने क्या खाया, टिड्डा, तो चूहा क्या हुआ, मांसाहारी, और सांप, सांप ने खाया चूहे के लिए, तो ये भी हुआ मांसाहारी, ठीक है। तो साथियों ये क्या होते हैं, मांसाहारी होते हैं, ठीक है। जो साथियों द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता आपके हैं, जो द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता हैं वो साथियों क्या हैं, मांसाहारी हैं, ठीक है। अब बात हम करते हैं यहाँ पर ये क्या है, बाज। बाज की बात करते हैं साथियों, तो बाज क्या है, ये साथियों सबसे बाद में आया, यानी श्रृंखला के सबसे बाद में आया कौन, बाज। तो इसके लिए क्या बोलेंगे हम, मांसाहारी, लेकिन कौन सा, उच्च मांसाहारी इसके लिए हम बोलेंगे, क्या, उच्च मांसाहारी, ठीक है। उच्च मांसाहारी किसे बोलेंगे, तो बोलेंगे किसके लिए हम, बाज के लिए। तो साथियों आपको समझ में आया कि शाकाहारी और मांसाहारी क्या है। तो साथियों उम्मीद करते हैं कि आपके लिए खाद्य श्रृंखला अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी।
ये साथियों क्या है कि हम जो खाने के इनके भोजन के रूप में जो क्रम से लगता है उनके लिए जो क्रम से लगाएंगे हम, तो वही जो बन के चेन हमारे लिए सामने उपस्थित होती है वो क्या होती है, उसी के लिए हम खाद्य श्रृंखला के लिए जानते हैं, ठीक है। और बाकी साथियों मैंने आपको समझा दिया और आगे भी मैं आपके लिए और समझाऊंगा जिससे आपके लिए और भी क्लियर हो जाएगा। चलते हैं साथियों आगे, अब देखते हैं कि क्या है, इस तरीके से भी आपके लिए दिखा देता हूँ। यानी साथियों क्या है कि अलग अलग जगह पर हमारे जो है खाद्य श्रृंखला हमारे लिए मिलती है। जैसे कि साथियों क्या है कि चारागाह बायोम में, ठीक है, एक खाद्य श्रृंखला मिलती है, एक तालाब बायोम में खाद्य श्रृंखला मिलती है, सागर बायोम में खाद्य श्रृंखला मिलती है, जिसमें साथियों क्या अलग अलग तरीके से होते हैं। देखो साथियों अब मैं आपके लिए समझा रहा हूँ कि किस तरीके से आपसे समझेंगे। जैसे हम ले लेते हैं सबसे पहले क्या, तो चारागाह बायोम के लिए हम ले लेते हैं। अब इसमें देखते हैं कि सबसे पहले घास, अब घास मैंने बताया साथियों आपके लिए क्या हो गई है, ये हो गई आपकी प्राथमिक उत्पादक, ठीक है, प्राथमिक उत्पादक या फिर उत्पादक, यानी सबसे पहले किसने खाया, किसके लिए खाया गया, तो घास के लिए, तो घास क्या हो गई, प्राथमिक उत्पादक, ठीक है। अब देखते हैं टिड्डे के लिए, तो टिड्डे ने खाई घास, ठीक है, टिड्डे ने खा ली घास, तो ये क्या हो गया, प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता हो गया, मैंने आपको बता ही दिया। और ये चूहा, चूहे ने क्या खाया, तो टिड्डे के लिए, तो चूहा हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है। और चूहे के लिए किसने खाया, तो सांप ने, और सांप हो गया आपका तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है, तृतीयक उपभोक्ता कौन हो गया, तो सांप। और सांप ने क्या खाया, बाज, तो बाज हो गया आपका चतुर्थ उपभोक्ता। और इसी के लिए हम बोलते हैं क्या, तो उच्च मांसाहारी, यानी कि साथियों मांसाहारियों में भी जो साथियों सबसे पीछे आते हैं, यानी सबसे बाद में जो श्रृंखला में आते हैं वो क्या होते हैं, उच्च मांसाहारी होते हैं। तो साथियों ये किसमें देखी हमने, तो हमने ये देख ली साथियों चारागाह बायो में। अब हम देखते हैं कि तालाब बायो में किस तरीके से समझेंगे इसके लिए। तो तालाब बायो में हम देखते हैं तो सबसे पहले इसमें उत्पादक हमें क्या देखने को मिलते हैं तालाब में, तो शैवाल, ठीक है। शैवाल साथियों क्या है, एल्गी, एल्गी एक घास टाइप की ये होती है, आपको पता ही होगा, रेड एल्गी और ग्रीन एल्गी आपने नाम सुने ही होंगे, ठीक है। तो वही हो गए आपके जो शैवाल। अब शैवाल को किसने खाया, तो शैवाल को खा लिया साथियों मच्छर लार्वा ने, ठीक है। ये भी क्या है, तालाब में पाया जाता मच्छर लार्वा ने। तो मच्छर लार्वा आपका क्या हो गया, प्राथमिक उपभोक्ता। और मच्छर लार्वा को किसने खाया, तो ड्रैगन फ्लाई लार्वा ने, ठीक है। ड्रैगन फ्लाई लार्वा को किसने, किसने खा, किसको खाया इसने, तो मच्छर लार्वा को। तो ये क्या हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता। इसी तरीके से ड्रैगन फ्लाई को खा लिया मछली ने और मछली को खा लिया रैकून ने। तो आपके लिए ये मैंने बता दिया तालाब का। अब देखते हैं हम समुद्र के लिए यानी सागर के लिए। तो सागर में साथियों क्या है, यहाँ पर साथियों पादप प्लवक, यानी जो पानी में पाए जाने वाले पौधे होते हैं उनके लिए हम क्या बोलते हैं, तो पादप प्लवक उनके लिए हम बोलते हैं। अब ये हमारे लिए सागर में मिलते हैं प्राथमिक उत्पादक के रूप में, ठीक है साथियों। ये हमारे लिए किस रूप में मिलते हैं, तो प्राथमिक उत्पादक के रूप में। अब साथियों इसके लिए किसने खाया, पादप प्लवक के लिए खाया साथियों प्राणी मद इस प्लवक ने, ठीक है। प्राणी किसने खाया, तो प्राणी मद प्लवक ने। तो ये आपका क्या हो गया, प्राथमिक उपभोक्ता, क्योंकि इसने किस किसके लिए खाया, तो प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक के लिए, जो कि क्या है, कि जो अपना भोजन स्वयं बना रहा है, ठीक है। कौन? पादप प्लवक। पादप आपको पता ही होगा, पेड़ के लिए पादक ही बोल, पादप बोलते हैं ना। तो घास टाइप का जो भी है जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं वो सभी क्या होते हैं? प्राथमिक उत्पादक होते हैं। तो ये हो गया प्राणी मद प्लवक। अब प्राणी मद प्लवक के लिए किसने खाया? तो मछली ने, ठीक है। और मछली के लिए किसने खाया? तो सील ने। मछली के लिए किसने खा लिया? सील ने। और सील के लिए किसने खा लिया? तो सफ़ेद शाक ने, ठीक है साथियों। तो ये क्या हो गया? सबसे बाद में आया सफ़ेद शाक, ये हो जाएगा आपका चतुर्थ उपभोक्ता या फिर उच्च मांसाहारी। तो साथियों आपको समझ में आया हो खाद्य श्रृंखला क्या है, है ना। अब साथियों आगे चलते हैं कि देखते हैं हम खाद्य जाल क्या है। तो साथियों आपको पता होगा, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, क्या बताया कि खाद्य श्रृंखला, जैसे कि घास के लिए किसने खाया? तो घास के लिए खाया साथियों टिड्डे ने। और टिड्डा किसने खाया? तो टिड्डा खाया चूहे ने। किसने खाया? तो चूहे ने। लेकिन साथियों क्या है, और ये किसने खा लिया? तो सांप ने, ये सांप ने खा लिया। और ये किसने खा लिया? तो ये बाज ने, ठीक है, ये बाज ने खा लिया। लेकिन साथियों क्या है कि आप देखते होंगे कि इस तरीके से कोई क्रम ही थोड़ा ही चलता है। यानी अगर हम बात करें तो साथियों सांप भी टिड्डे के लिए खा लेगा, कोई इसके लिए मना दी थोड़ा ही है, हमने मना थोड़ा ही कर रखा है, ये मान भी जाएगा और, है ना। और बाज क्या है, बाज सीधे चूहे के लिए भी खा लेता है। यानी साथियों क्या है कि वास्तव में जब हम देखते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में तो हमारे लिए खाद्य श्रृंखला नहीं मिलती है। यानी कि ये क्या है, ये आपस में बदलते रहते हैं। जैसे कि सांप सीधा खा लिया किसी ने, सांप के लिए किसने खा लिया? तो बाज ने खाया था। लेकिन सांप क्या है, और सांप ने क्या खाया था? तो चूहा। लेकिन साथियों क्या है कि सांप टिड्डे के लिए भी खा सकता है। तो आप देख रहे हैं यानी कि ये जो है बदलते रहते हैं आपस में, है ना। और ये क्या है कि चूहा आपने देखा हो घास के लिए भी कुतरता है ना, चूहा घास के लिए भी कुतर लेता है। तो आप देख रहे हैं ये हमारे लिए क्या है कि एक श्रृंखला ना मिलकर, श्रृंखला कैसे, इस तरीके से श्रृंखला ना मिलकर ये इस तरीके से क्या मिलती है हमारे लिए, तो खाद जाल मिलता है हमारे लिए, है ना। यानी कि ये जो है बदलते रहते हैं, कोई भी किसी के लिए खा लेता है। तो ये हमारे लिए क्या मिलता है, खाद जाल मिलता है। अब साथियों आपके लिए और मैं डायग्राम से भी इसे समझा देता हूँ किस तरीके से है। जैसे कि इसे हम देखते हैं तो देखिए साथियों आप कैसे देखेंगे, इसे समझते हैं। तो जैसे कि आप ये देखिए, ये नीचे क्या है, ये है वृक्ष, ठीक है। और वृक्ष क्या हो गया आपका, प्राथमिक उत्पादक, ठीक है, प्राथमिक उत्पादक हो गया वृक्ष। और वृक्ष के लिए किसने खाया, तो बकरी ने खा लिया। किसके लिए, वृक्ष के लिए। तो बकरी क्या हो गई आपकी, प्राथमिक उपभोक्ता। अब बकरी के लिए किसने खाया, तो सियार ने खा लिया बकरी के लिए, ठीक है। तो सियार क्या हो गया आपका, द्वितीयक उपभोक्ता। और सियार को किसने खा लिया, तो शेर ने, ठीक है। ये क्या है, शेर है आपका। और इधर आप देख रहे हैं साथियों क्या है कि ये बकरी जो है, ये बकरी सीधे शेर भी खा सकता है, ये आप देख रहे हैं ना, बकरी के लिए सीधा शेर भी खा सकता है। तो देखा आपने, यानी कि शेर जो है इसे द्वितीयक उपभोक्ता को और प्राथमिक उपभोक्ता को भी मतलब यह है जो खा सकता है, यानी कि ये जो है निश्चित नहीं है कि कौन किसे खाएगा, है ना। बाकी आप देख रहे होंगे कि जो मांसाहारी हैं वो मांस पर निर्भर रहेंगे और जो शाकाहारी हैं वो शाक, शाक पर यानी कि प्राथमिक उत्पादकों पर निर्भर रहेंगे, है ना। अब आप देख रहे हैं कि आगे देखते हैं, जैसे और भी देख लेते हैं हम आगे कैसे देखते हैं, जैसे कि खरगोश है, ठीक है। ये क्या है साथियों, खरगोश है। खरगोश ने क्या खाया, तो इसने घास खाता है, आपको पता ही होगा ये, है ना, वृक्ष वगैरह प्राथमिक उत्पादक इसने खा लिया, ठीक है।
और खरगोश के लिए किसने खाया? तो जंगली बिल्ली ने इसे खा लिया, ठीक है। जंगली बिल्ली ने किसके लिए खा लिया? तो खरगोश के लिए खा लिया। और अब आप देखिए ऊपर क्या है कि जंगली बिल्ली जो है, जंगली बिल्ली किसने खा ली? तो ये खा ली आपके शेर ने, ठीक है। तो ये आपके लिए एक क्रम मिला यहाँ पर। लेकिन साथियों क्या है कि अगर शेर के लिए सीधा खरगोश मिल जाए, है ना, तो खरगोश शेर जो मना थोड़ा ही कर दे खरगोश के लिए खाने को, यानी ये मांसाहारी कोई भी मांस खा सकता है ना, किसी भी प्रकार के मांस के लिए खा सकता है जब मांसाहारी है तो। आगे और भी हम देखते हैं, तो आगे देखते हैं कि क्या है, पेड़, और पेड़ खाया किसने? चूहे ने, ठीक है। और चूहा आपने किस, आपका किसने खाया? तो सांप ने खा लिया चूहा, ठीक है, सांप ने। और सांप किसने खाया? तो साथियों सांप आपका खा लिया इसने क्या है कि बाज ने, गिद्ध ने, है ना। और साथियों क्या है, अब इधर आप देखते हैं कि सीधा जो है चूहे के लिए सियार भी खा सकता है ना, चूहे के लिए सीधा जो जंगली बिल्ली है वो भी खा सकती है, और सांप के लिए भी, यानी इधर से भी आ, आ गए आप और इधर से भी घूम के आ गए, यानी कि ये जो है हमारे लिए आप देख रहे हैं, ये आपके लिए जाल सा दिख रहा होगा, देखिए, ठीक है, आपके लिए देखो ये जाल सा एक दिख रहा है, इसी के लिए क्या बोलते हैं हम, खाद्य जाल बोलते हैं, ठीक है, खाद्य जाल इसी के लिए बोलते हैं, यानी कि श्रृंखला को ना मिलकर हमारे लिए खाद्य जाल हमारे लिए देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपके लिए उत्पादक और उपभोक्ता और खाद्य श्रृंखला खाद्य जाल समझ में आ गए होंगे। अब साथियों क्या है कि हम प्रश्नों के लिए देख लेते हैं, जिससे कि आपको जो अभी आपने पढ़ा है उसका आपका टेस्ट भी यहाँ पर हो जाएगा और आपके लिए मज़ा आएगा और आपके लिए समझ में भी आएगा कि किस तरीके से आपके प्रश्न CTET में पूछे जाने हैं और आपके लिए समझ में भी अच्छी तरीके से आ जाएगा। देखते हैं साथियों पहला प्रश्न क्या है कि किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होते हैं, क्या होते हैं? प्राथमिक उत्पादक या फिर प्राथमिक उपभोक्ता या फिर द्वितीयक उपभोक्ता या फिर अपघटनकर्ता। बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर यहाँ पर, बताइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका क्या है, देखिए आप शाकाहारी आपको लिए देखनी है, ठीक है। शाकाहारी कौन है? जो साथियों शाक पर निर्भर रहती हैं, जो प्राथमिक उत्पादकों पर निर्भर रहती हैं, ठीक है, यानी कि जो घास खाते हैं, तो इसमें कौन हो जाएंगे, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता आपके जो है यहाँ पर देखने को मिलते हैं, किसमें, शाकाहारी में। बाकी आपको पता होगा जैसे कि मानव है तो मानव साग सब्जी भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, ठीक है, मांस भी खाते हैं और साग भी खाते हैं। तो जो दोनों चीज़ें खा लेते हैं वो क्या होते हैं, तो वो होते हैं आपके सर्वाहारी, ठीक है। सर्वाहारी कौन होते हैं, जो यानी मांस और घास दोनों के लिए खा सकते हैं, वो कौन होते हैं, सर्वाहारी, ठीक है साथियों। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न हमारा क्या है कि जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता हैं कौन। ऑप्शन वन है मांसाहारी, ऑप्शन बी है सर्वाहारी, ऑप्शन तीन है शाकाहारी और ऑप्शन चार है देत्रीतिवर, ठीक है। बताइए साथियों क्या हो जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता आपके लिए देखने हैं। तो फ्रेंड्स प्राथमिक उपभोक्ता कौन है, तो आपके वो शाकाहारी हैं प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है कि खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है, क्या खाद्य चक्र कहा जाता है, या फिर श्रृंखला अभिक्रिया, या फिर खाद्य जाल, या फिर बायोमास पिरामिड। बताइए साथियों क्या हो जाएगा आपका आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा खाद्य जाल, ठीक है। अभी आपको मैंने बताया कि खाद्य श्रृंखला हमारे लिए वास्तविक रूप में ना मिलकर हमारे लिए खाद्य जाल देखने को मिलता है। साथियों क्या है कि ये बायोमास पिरामिड के लिए मैं अगली वीडियो में आपके लिए लेकर आऊँगा, जहाँ पर आपके लिए मैं अच्छी तरीके से इसे भी समझा दूंगा। देखते हैं साथियों अगला प्रश्न क्या है कि घास भूमि क्षेत्र के पारितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता होते हैं, क्या होते हैं? शाकाहारी, मांसाहारी, जीवाणु या फिर मांसाहारी या फिर शाकाहारी। पारितंत्र साथियों वही है जैसे मैंने आपके लिए बताया किसमें, तो घास उसमें तालाब में भी बताया, सागर में भी बताया, इस तरीके से है ना। तो क्या है कि खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता क्या होते हैं, यानी कि जो बाद में आएंगे तो वो क्या खाएंगे, मांस, और वो होंगे मांसाहारी। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न नहीं है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं साथियों आपके लिए टॉपिक अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो साथियों बने रहिए हमारे साथ में और CTET की तैयारी करते रहिए। बाकी साथियों आप इसके लिए पीडीएफ फॉर्म में, में हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे Neeraj को इजाज़त दीजिए। धन्यवाद साथियों।